क्या हाल चाल भाइयों और बहनों, क्या चल रहा है, कैसी चल रही है पढ़ाई? और जब बात करें हम english language की, तो सबके ज़ुबान पे एक ही नाम, भैया कैसे करें। बहुत डरते हो आप सब लोग english language से, और यार थोड़ी सी है उस तरीके की है। english icse में थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होती है, लेकिन हम हार नहीं मानने वाले, क्योंकि हमें चाहिए अच्छी परसेंटेज और पेपर है हमारा नज़दीक। तो यार पहले तो बता दूँ, ये टेलीग्राम कम्युनिटी जो अपनी है उसको ज्वाइन कर लो, तुरंत टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो अपडेट्स के लिए। कोई भी आप सवाल मेरे से पूछ सकते हो, अकेडमिक और नॉन अकेडमिक डाउट, कोई भी सवाल आप पूछ सकते हो मेरे से पर्सनली या फिर ग्रुप पर। लाइव स्ट्रीम का अपडेट मैं वहीं पर देता हूँ कि हाँ, और कोई भी क्वेश्चन होता है तो आ, मैं बता देता हूँ कि ये लाइव स्ट्रीम में सॉल्व करूँगा। तो डेफिनेटली बहुत ज़रूरी है टेलीग्राम कम्युनिटी ज्वाइन करना। स्टडी मटेरियल भी ला रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। And without wasting any time let's get started with English language. English language से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि english language ही एक हर्डल है जो हमें रोकता है अच्छी परसेंटेज तक पहुंचने से। तो मैंने लेवल्स में डिवाइड किया है कि इन लेवल्स के हिसाब से आपको चलना है, ठीक है। पहले आप लेवल वन पार करेंगे, फिर लेवल टू, फिर थ्री, फिर थ्री पॉइंट फाइव, फिर फोर, और एक एडिशनल टिप आपके लिए। ऐसे ही english literature में भी मैंने तीन, तीन लेवल में डिवाइड किया है, लेकिन लैंग्वेज पर हमारा मेन फोकस रहेगा, क्योंकि लिटरेचर तो आप कर लेते हो, language is the major hurdle. Level one की बात करें, लेवल वन क्या है? लेवल वन है कि नो योर एग्ज़ाम। पहले तो यार अगर आप मतलब बिल्कुल शुरू ही नहीं करिए english language, आपको पता ही नहीं कि कैसा क्या है, तो एक बारी स्पेसिमेन पेपर खोल के देख लो। स्पेसिमेन पेपर कहाँ से मिलेगा? टेलीग्राम पर आ जाओ, लिंक मिलेगा, है ना, डाउनलोड कर लेना वहाँ से, ठीक है। तो स्पेसिमेन पेपर आपको एनालाइज करना है, एक बार आप खोल के देख लेना कि स्पेसिमेन पेपर में हमारा क्या दे रखा है, ठीक है। तो आपको आइडिया लग जाएगा कि अरे ऐसे बीस नंबर का आना है, उसके बाद अरे लेटर, ईमेल और फिर ट्रांसफॉर्मेशन हमारे इस बार टिक द करेक्ट में फॉर्म में आने हैं। तो ये सब चीज़ें आप जान लोगे तो पता लग जाएगा पेपर कैसा आना है, ठीक है। पेपर पता लग जाएगा कैसा आना है, क्या आना है, तो फिर हमारी जर्नी शुरू हो जाएगी और हम आ जाएंगे लेवल टू पर। अगर आप ऑलरेडी लेवल टू पर हैं तो बहुत बढ़िया। राइट द ऐसे रेगुलरली, ऐसे हमको रेगुलरली लिखना है। ऐसे भैया आता है मैक्सिमम नंबर का, ऐसे हमारा बीस नंबर का आता है अराउंड। तो हमें सबसे ज़्यादा फोकस उसी चीज़ पर करना है जिस सबसे ज़्यादा नंबर कैरी करती है। अब हम लगे रहते हैं फंक्शनल ग्रामर पर, फंक्शनल ग्रामर में मतलब इतने ज़्यादा नंबर भी कैरी नहीं करती जितना ऐसे करता है। तो अगर हम जितना टाइम फंक्शनल ग्रामर को देते हैं उससे लगभग पचास परसेंट भी टाइम अगर हम ऐसे राइटिंग में दे दें तो हमारे बीस नंबर हैं ये बच सकते हैं और हमारे सोलह सत्रह अठारह नंबर हमें मिल सकते हैं। तो क्यों ना हम सत्रह अठारह नंबर लाएँ रादर देन कि पूरे टाइम फंक्शनल ग्रामर में भी वेस्ट कर दें और ऐसे में कुछ ना कर पाएँ।
है ना। तो हमें ऐसे को प्रायोरिटी देनी है यार, ऐसे हम प्रायोरिटी पे नहीं रखते। फंक्शनल ग्रामर में लगे रहते हैं, टीचर भी लगे रहते हैं अक्सर फंक्शनल ग्रामर में, लेकिन हमें स्मार्टली काम करना है, हमें उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है जिनसे ज़्यादा नंबर बनाए जा सकते हैं। तो ऐसे एक मेजर चीज़ है, तो हमें ऐसे को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। और एक चीज़ और, जब हम ऐसे लिखने लगेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि कौन सा ऐसे हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग है। क्या हम आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे सबसे अच्छा लिख सकते हैं, क्या हम नैरेटिव ऐसे सबसे अच्छा लिख सकते हैं, कि हम एक्सपोजिटरी सबसे अच्छा लिख सकते हैं। तो ऐसे अगर आप थोड़े चार पांच ऐसे भी आप लिख लेंगे अलग अलग टाइप के, और थोड़ा डाइवर्सिटी में ऐसे लिखो, ऐसे नहीं है कि हर बार ही आपने कोई पेपर का सेट उठा लिया वो आपने सोचा कि अरे मैं तो मुझे तो आर्ग्यूमेंटेटिव सबसे अच्छा आ रहा है तो ये मैं यही लिखूँगा। सारे तरीके के ऐसे एक बार लिख के देखो, और जो ऐसे आप सबसे ईजीली लिख पाओ और फिर उसको उठाओ और बार बार उसको लिखने का ट्राई करो। दो तरीके के ऐसे उठाओ जो आप सबसे अच्छा लिख पा रहे हैं और उनको प्रैक्टिस करो। और बोर्ड में भी उन्हीं दो ऐसे में से जो आपको अच्छे से आए वो आप अटैम्प्ट कर लेना। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ऐसे रेगुलरली लिखो जिससे आपको आइडिया क्लियर हो जाएगा कि कौन सा ऐसे लिखना है और कौन सा ऐसे आपकी स्ट्रेंथ है। और मेरी मानो तो मैं प्रायोरिटी वन पर रखता हूँ आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे। क्यों रखता हूँ, लाइव स्ट्रीम देखा करो, उससे पता लग जाएगा। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग बता देना जो लाइव स्ट्रीम रेगुलरली अटेम्प्ट करते हैं कि अटेंड करते हैं कि क्यों मैंने ऐसा बोला कि आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे नंबर वन, फिर नैरेटिव ऐसे, फिर एक्सपोजिटरी। ट्राई करें कि पिक्चर कंपोजिशन और साथ ही स्टोरी राइटिंग वाला आप अवॉइड करें, ठीक है। अब ये मत पूछो क्यों, क्योंकि टाइम कम है। लाइव स्ट्रीम में आ जाना अगर ये जानना है, या टेलीग्राम पर आ जाना, बता देंगे अपने भाई लोग। लेवल थ्री, अब ये लेवल टू पार हो गई। अपन ने क्या किया, अपन ने पेपर देख लिया, अरे ये ये आता है पेपर में, ऐसा ऐसा पेपर आने वाला है। अगर आपने लेवल वन पहले ही पार कर लिया तो वेल एंड गुड। अब लेवल टू भी आपकी पार हो गई है, लेवल टू पार हो गई तो बीस नंबर का तो कवर हो गया भैया, ठीक है। और अब आपको मोटिवेशन आने लगा कि हाँ कि मैं कर सकता हूँ english language में, मोटिवेशन आना शुरू इस लेवल से। अब level three, go through all the formats closely and practice two three times, ठीक है। हमको क्या करना है, अब हमें फॉर्मेट्स उठाने हैं, फॉर्मेट्स लेटर के, नोटिस के, ईमेल के, है ना, इनके फॉर्मेट उठाने हैं और फॉर्मेट पहले पूरे याद कर लेने हैं कि हाँ हाँ ये ये फॉर्मेट में, ठीक है। और उसके बाद ही आपको क्या करना है, उसके बाद फॉर्मेट आपको अच्छे से याद हो गए। अब आपको क्या करना है, रीड द सॉल्व्ड एग्जाम्पल. अब सॉल्व्ड एग्जाम्पल आपको टोटल इंग्लिश में मिल जाएंगे। अब उन सॉल्व्ड एग्जाम्पल को आप पढ़ लो, है ना, तीन चार तरीके के सॉल्व एग्जाम्पल आप पढ़ लो। ऐसा नहीं है कि एक ही तरीके के आप सॉल्व एग्जाम्पल पढ़ते जा रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। दो तीन तरीके के डाइवर्स एग्जाम्पल उठाया करो, उनको पढ़ो। अब आप कहोगे प्रैक्टिस तो हुई नहीं, बस हमने फॉर्मेट प्रैक्टिस कर लिया, फॉर्मेट याद कर लिया और रीड कर लिया सॉल्व एग्जाम्पल। अब सॉल्व एग्जाम्पल रीड करने से क्या होगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से हमें लिखना है। फॉर्मेट तो हमने देख लिया, ये ये लिखना है। अब भैया बॉडी, अब बॉडी है मान लो किसी चीज़ की, ईमेल की बॉडी है, अब ईमेल की बॉडी आपको पता है हमें यहाँ बॉडी लिखना है, लेकिन दिक्कत ये है कि बॉडी में क्या लिखेंगे हम, बॉडी में क्या लिखेंगे, तो इसका आइडिया सॉल्व एग्जांपल से मिल जाएगा। तो एग्जाम्पल ज़रा पढ़ना, सॉल्व एग्जाम्पल, ये बहुत ही अच्छी टिप है, ज़रूर इसको ट्राई करना। पहले फॉर्मेट याद करना, फिर आप सॉल्व एग्जाम्पल देख लेना, ज़रा सा रीड कर लेना, फिर फिर उठाना अनसॉल्व एग्जाम्पल्स और सॉल्व करना का ट्राई करना, ठीक है उन्हें। और टेलीग्राम पर डाल देना सॉल्व करके, मैं बता दूंगा कि सही है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ हमारी लेवल थ्री पार होती है, आपको बहुत कॉन्फिडेंस आ जाएगा क्योंकि आपने कितने सारे नंबर कवर कर लिए, बीस यहाँ, और काफ़ी मेजर मार्क्स यहाँ पे भी कवर कर लिए, ठीक है, है ना। अब ये नहीं करना है अपन को कि यार ऐसे कर लिए अब अपन सीधे फंक्शनल पे जंप कर गए, फंक्शनल ग्रामर, ऐसा नहीं करना है। आपको पहले लेवल टू फिर लेवल थ्री जो सबसे ज़्यादा नंबर के आने पहले वो हम कवर करेंगे, सबसे ज़्यादा नंबर बना लिए। अब भैया अब आप फंक्शनल ग्रामर पे आ सकते हो, ठीक है। अब मैंने डाली है लेवल three point five, three point five क्यों डाली है? क्योंकि it's the preparation for level four. Level four पर पहुंचने के लिए लेवल थ्री पॉइंट फाइव भी तो हमको पार करनी पड़ेगी। थ्री पॉइंट फाइव क्या है? Revise basic tense, speech, active passive to clear your base. आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, बेसिक्स क्लियर होने चाहिए जब ही फंक्शनल ग्रामर आप सॉल्व कर पाओगे। रिवाइज द, और उसके साथ ही जो मैंने बताया ना टेंस, स्पीच, एक्टिव पैसिव, है ना, नरेशन, इनको अगर आप रिवाइज और अगर आपको आते नहीं हैं तो मैंने डाल रखे हैं ट्रांसफॉर्मेशन वर्ब्स के पार्ट्स में, तो उन्हें देख लेना, या फिर कहीं भी आप यूट्यूब पर देख सकते हैं इन्हें। तो या लाइव स्ट्रीम अटेंड करो यार, पुरानी फर्स्ट सेकंड पार्ट उनमें मैंने एक्सप्लेन कर रखे हैं। तो अगर आप इन्हें कवर कर लोगे तो सिर्फ फंक्शनल ग्रामर में ही नहीं, फंक्शनल ग्रामर में ही नहीं, आपको ये ऐसे राइटिंग, आपको ये नोटिस राइटिंग, ईमेल राइटिंग, इन सब में फ़ायदा करेगा, इन सब में फ़ायदा करेगा अगर आप मतलब basic tense, speech, active passive ये सब आप अगर समझ लोगे तो, ठीक है। आपकी ग्रामेटिकल मिस्टेक टल जाएंगी ऐसे की, और ऐसे एकदम स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। तो three point five level very important है, ये आपकी ऊपर वाले लेवल में भी काम आ रहा है और फोर्थ लेवल में भी काम आ रहा है। फंक्शनल ग्रामर में क्या करना है आपको, आपको क्या करना है, पास्ट ईयर पे सेट्स उठाओ। अब टाइम नहीं है यार इंग्लिश मतलब टोटल इंग्लिश को प्रैक्टिस करने का, इसका उसका, आप पास्ट ईयर उठाओ, पास्ट ईयर के जो सेट्स हैं उनको उठाओ और उनको प्रैक्टिस करो, क्योंकि उसी तरीके के क्वेश्चन आपके इस बार आएंगे। बस ट्रांसफॉर्मेशन में आपके ऑप्शनल आएंगे, तो आपको ऑप्शनल मिलना मुश्किल है, एक दो सेट मिल जाएंगे, स्पेसिमेन पेपर का सॉल्व कर लेना ऑप्शनल के लिए, और चाहिए हो तो ऑप्शनल तो मिलना मुश्किल है, तो आप सिंपल ट्रांसफॉर्मेशन भी प्रैक्टिस कर सकते हैं विदाउट ऑप्शन वाले, क्योंकि अगर आपने विदाउट ऑप्शन सॉल्व करना सीख लिया transformation, then you will be able to solve those with options very easily, cake walk हो जाएगा आपके लिए वो।
तो देखो एक और tip, watch our daily live stream and all grammar videos. अब यार देखो आपको आपकी फंक्शनल ग्रामर में क्या क्या आना है, आपके प्रपोजिशन आते हैं, आपके सिंथेसिस आने हैं, आपकी वर्ब आने हैं, है ना, जो फिल इन द ब्लैंक होते हैं पैराग्राफ वाले उसको वर्ब कहते हैं, वर्ब सॉल्विंग, ठीक है, वर्ब आने हैं आपके, ट्रांसफॉर्मेशंस आने हैं। तो सिंथेसिस को छोड़ के सारा कुछ मैंने कवर कर दिया है यूट्यूब की वीडियोस में और लाइव स्ट्रीम्स में। लाइव स्ट्रीम में रेगुलरली मैं प्रैक्टिस करा रहा हूँ आपको ट्रांसफॉर्मेशंस की, प्रपोजिशंस की, वर्ब्स की, तो उन्हें देख लेना और लाइव आ जाना। बारह रात में बारह बजे शुरू हो जाती है हमारी लाइव स्ट्रीम। और अपडेट के लिए टेलीग्राम ग्रुप का तो मैंने आपको बता ही दिया है, आ जाना, ठीक है। ओके सर, अब देखो, अब आपने मेरी पूरी वीडियोस देख ली ग्रामर की, अब आपकी फंक्शनल ग्रामर टाइट हो गई। प्रैक्टिस पास्ट ईयर की सेट्स मैंने करा रखी है वैसे तो वीडियोस में या लाइव स्ट्रीम में, वो कर लोगे तो आपकी फंक्शनल ग्रामर बहुत हद तक कवर हो जाएगी, आपको पता लग जाएगा किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। अब आप चाहो, अगर आपके पास टाइम बचता है तो टोटल इंग्लिश से आप प्रैक्टिस कर सकते हो, वरना you are good to go. तो एक बार ये लेवल फिर से रिवाइज कर लें। पहले लेवल पर हमें क्या करना है, अगर आपने कुछ नहीं किया, अगर आपको ज़्यादा नॉलेज ही नहीं है इंग्लिश ग्रामर का, कैसा पेपर आएगा क्या नहीं, वैसे तो आपको नॉलेज हो गई होगी क्योंकि आपने प्री बोर्ड दे रखे हैं, ठीक है, आप ईयरली देख रखे हैं आपने, फिर भी मैंने एक बार ही बोल दिया कि यार एक बार इस स्पेसिमेन पेपर खोल के देख लेना, ठीक है, टू नो योर एग्जामिनेशन। अब लेवल टू हमें सोचना है कि यार सबसे ज़्यादा स्कोर कैसे कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा स्कोर करने के लिए सबसे ज़्यादा नंबर का जो टॉपिक आता है उसको कवर करना ज़रूरी है। तो हमने ऐसे राइटिंग की प्रैक्टिस कर ली जिससे कंठस्थ हो गया हमारा ऐसे, और हमें पता लग गया कौन से तरीके के ऐसे में मैं एक्सपर्ट हूँ, और उसी तरीका के ऐसे जाके हमने पेपर में अटैम्प्ट कर दिया और हमारे आ गए अच्छे नंबर ऐसे में। अब go through all the format, अब ऐसे का तो सॉर्टेड हो गया सीन। ऐसे में भी देखो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि सॉल्व्ड एसेज ज़रा देख लेना एक बारी, उससे आइडिया लग जाता है यार, ठीक है। गो थ्रू और ऐसे लिख के मुझे भेज दो टेलीग्राम पे, तो मैं चेक करके बता दूंगा व्हाट इज़ द मिस्टेक. अब ऐसे ऐसे पे भी मैंने वीडियो बना रखी है, वो देख लेना ज़रा। Go through all the formats closely and practice two three times. अब आपने क्या किया, अब आपने सेकंड मेजर पोर्शन है उसको कवर कर लिया, आपने पूरे फॉर्मेट याद कर लिए, अब आपने रीड भी कर लिए सॉल्व एग्जाम्पल, आपको समझ आया कि कैसे लिखने हैं हमको लेटर, कैसे लिखने हैं हमको ईमेल और नोटिस, ठीक है। तो आप इसमें भी हो गए एक्सपर्ट, है ना। अब आपका अनसीन पैसेज बीच में रह गया, अनसीन पैसेज की वीडियो मैंने बना रखी है, उसको देख लेना, अनसीन पैसेज आप सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अनसीन पैसेज में बस आप वही प्रैक्टिस करना कि मतलब वो आपका वो होता है ना ग्रिड, ग्रिड बनाने की प्रैक्टिस करना और कुछ नहीं है, ठीक है। उस पर इतना ज़्यादा फोकस ना भी करें तो चलेगा। और वीडियो तो ज़रूर देख लेना ज़रा अनसीन पैसेज वाली, है ना, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन।
तो अब आपकी लेवल थ्री पॉइंट फाइव है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि ऊपर के दो लेवल और नीचे के एक लेवल हमें हेल्प कर रही है। अब आपने क्या करना है, अब आपने टेंस, स्पीच, एक्टिव, पैसिव को क्लियर कर लेना है, है ना। अब आप इसके लिए दूसरे यूट्यूब चैनल एक डियर सर नाम से उसको देख सकते हैं और देख सकते हैं, मैंने भी लाइव स्ट्रीम में कवर करा दिया तो उसको भी देख सकते हैं। आपकी फंक्शनल ग्रामर पे आ गए आप। फंक्शनल ग्रामर के लिए आप क्या करेंगे, पास्ट ईयर के सेट्स उठाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे और लाइव स्ट्रीम देखेंगे और ग्रामर की जो मैंने वीडियो बनाई है वो देखेंगे। अब आप हो गए एक्सपर्ट ग्रामर में, ठीक है। अब एक एडिशनल टिप है, before going to attempt the board exam once solve the specimen paper to get familiar with. अब आपको क्या करना है, बोर्ड एग्ज़ाम देने जाने से पहले एक बारी पूरा जो स्पेसिमेन पेपर सॉल्व करके जाना है। आप कहोगे यार स्पेसिमेन पेपर तो मैंने पहले ही देख लिया था लेवल वन में ही, अब क्यों करूँ इसको? तो इसलिए क्योंकि यार देखो उससे क्या होगा कि आप टाइम मैनेजमेंट से फैमिलियर हो जाओगे कि यार इतने इतने टाइम में मुझे ऐसे लिखना है, इतने इतने टाइम में लेटर, इतने में ईमेल, मैं किस चीज़ को स्लो करता हूँ, मैं ऐसे स्लो लिखता हूँ, मैं ऐसे में पूरा टाइम वेस्ट कर देता हूँ। तो, तो आप समझ जाएंगे कि मैं इसमें टाइम वेस्ट करता हूँ। तो पेपर के टाइम पे आप जल्दी जल्दी करोगे, बोर्ड एग्जाम के टाइम पे आप जल्दी जल्दी करोगे क्योंकि आपके मन में होगा कि यार कहीं पेपर ना छूट जाए। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ एक बार सॉल्व करके जाना और एक फैमिलियर हो जाओगे आप यार पेपर देने से, तो आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ एक बार ही दे के जाना, है ना। कुछ नहीं यार, बढ़िया, सब बढ़िया हो जाएगा एकदम मस्त। और ईमानदारी से देना पूरी, ऐसा नहीं है एक सेटिंग, एक ही सेटिंग में देना है पूरा पेपर, ठीक है। अब देखो, अब आपकी होगी लैंग्वेज कंप्लीट। अब आप आ गए इंग्लिश लिटरेचर पे। अब एक इंग्लिश लिटरेचर में कोई ज़्यादा मेजर टिप्स नहीं है। लेवल वन आपकी क्या है, समरी को आपके सारे चैप्टर की जो भी समरीज़ हैं, प्ले की, स्टोरी की और पोएम की, सबको एक बार ही प्रिपेयर कर लेना है। अब आपने लेवल वन क्रॉस कर ली अगर आपने समरी प्रिपेयर कर ली। अब इम्पोर्टेंट जो भी आपकी पोएम है, <coughs> इम्पोर्टेंट पोएम्स हैं, उनको आपको लाइन बाय लाइन रीड करनी है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि पोएम में अक्सर क्रिटिकल रीजन, क्रिटिकल आंसरिंग आ जाती है। ऐसे क्वेश्चन पूछे ले जाते हैं जिनके आंसर इतने आसानी से नहीं बनते हैं और हमको कुछ क्वेश्चन तो अटैम्प्ट करनी पड़ते हैं यार, हर एक सेक्शन से क्वेश्चन तो अटैम्प्ट करना ही है। तो पोएम ज़रूरी अटैम्प्ट करनी है और उसके लिए क्रिटिकल क्वेश्चन हमको प्रैक्टिस करके जाना है कि अगर आ गया क्रिटिकल क्वेश्चन तो हम उसमें स्कोर बना सकें। तो फॉर that reason आपको line by line important poems पढ़नी है। अब इंपॉर्टेंट कौन कौन सी हैं, पास्ट ईयर के पेपर उठाओ, चेक करो कि किस फॉर्मेट में पोएम्स आ रही हैं, इस साल ये, ये मतलब दो साल पहले ये आई थी, पिछले साल ये आई, और मैं उस पर वीडियो बना दूँगा इंपॉर्टेंट पोएम। तो ये खुद से फिगर आउट करना है एक तो पास्ट ईयर देख के। अब read the play line by line, rough reading तो होता है। अब भैया प्ले सबसे ज़्यादा नंबर का आपका आता है। प्ले में हमको लगता है कि यह समरी पढ़ के हो जाएगा, लेकिन नहीं हो पाएगा।
समरी पढ़ के चलो हो भी गया, आपको समझ भी आ गया। अब वहाँ पर फ्रेजेस आ गए तो आप क्या करोगे, इस फ्रेज़ का मतलब बताओ। अब फ्रेज़ तो आपको याद नहीं होंगे क्योंकि यार लाइन बाई लाइन आपने पढ़ा नहीं है। अब लाइन बाई लाइन दो बारी आप एक बारी फास्ट रीडिंग मार लो, रफ रीडिंग, समझ में आया तो ठीक, नहीं आया तो नहीं है। एक बार दूसरी बार रीड मार लो थोड़ा और टाइम लगा के कि थोड़ा सा समझ में आ जाए एक बार। अभी दो बार रीडिंग करने से आपके फ्रेजेस दिमाग में बैठ जाएंगे कि अरे कि कोई फ्रेज़ आ गया, मान लो लिखा है ये ये लाइन कब किसने कही, अब आपके दिमाग में आ जाएगा अरे ये तो इसने कहा था, मैंने जब रीड मारा था तब पता लगा था। तो उससे क्या होगा कि आप सारे क्वेश्चन प्ले के सॉल्व कर पाएंगे और समरी तो आपने पढ़ी है तो आपको आइडिया भी लग जाएगा कि क्या लिखना है। अब हाँ, अब आपने प्ले भी कर लिया, अब आपने पोएम भी कर ली, स्टोरी स्टोरी तो समरी से भी हो जाएगी सॉल्व, तो स्टोरी को don't worry about the story. अब आपको क्या करना है कि practice the play question. Play question क्यों करनी है प्रैक्टिस, क्योंकि प्ले सबसे ज़्यादा मार्क्स का आने वाला है और हम कैसे गंवा दें इतने सारे मार्क्स। तो इस प्ले में कोई रिस्क नहीं लेनी है और हमें सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं अगर, तो थोड़ी सी प्रैक्टिस मारनी पड़ेगी। प्रैक्टिस करो प्ले के क्वेश्चन की थोड़े से, है ना। प्रैक्टिस पोएम क्वेश्चन और क्रिटिकल टाइप, जो मैंने कहा था क्रिटिकल टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं उनको ज़रा सॉल्व कर लेना। क्रिटिकल टाइप के क्वेश्चन किस तरीके के होते हैं कि what is the impact of this poem on your real life, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं वो क्रिटिकल टाइप के होते हैं, उन्हें ज़रा प्रैक्टिस कर लेना ढूंढ ढांड के। एक एडिशनल टिप मेरी तरफ से, play should be focused upon more. Play पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है, प्रायोरिटी वन पर प्ले को रखना है, देन आपको स्टोरी कर लेनी है और पोएम से कम से कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का ट्राई करना है, ठीक है। तो विद दिस तुम कर सकते हो यार, तुम बिल्कुल कर सकते हो, तुम करोगे, तुम कर लोगे। आप लोग सोचते हैं यार कि मैं नहीं कर पाऊँगा, english language तो मेरे से हो नहीं पाएगी, लेकिन यार जो मैंने टिप्स बताई हैं अगर तुम उनको फॉलो करोगे तो definitely you will be able to score very good, very good. मैंने भी किया है और तुम भी करोगे। मैंने जब मैं कर सकता हूँ then you can also. Don't settle for average, average बन के मत रहो, ये तुम्हें भी पसंद नहीं होगा यार एवरेज बनना। तो ये थी स्ट्रेटजी। टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, इनको हल्के में मत लेना। PDF डाउनलोड कर लेना, लिस्ट डिस्क्रिप्शन में लिस्ट कर दूंगा लिंक PDF का, और साथ ही ये PDF आपको मिल जाएगा टेलीग्राम कम्युनिटी पर। Thank you guys so much for watching, और तुम कर लोगे, I know तुम hacker CISCE के भाई बहन हो, ठीक है। Thank you guys so much for watching the video and with this end करते हैं। हम लाइव स्ट्रीम लेने आ जाना, बारह बजे होगी, रोज़ बारह बजे होती है, इंग्लिश पर ही होती है मोस्ट ऑफ द टाइम, क्योंकि इंग्लिश यार, इंग्लिश में सबको दिक्कत होती है and we have the solution for that. Thank you so much for watching. लगे रहो, पढ़ते रहो, जान लगा दो।